हेलो दोस्तों आज आपका फिर स्वागत है मेरे एस्पी कोग पे आज मैं आपके साथ सेयर करूंगी दम हाइद्रावादी बिरियानी जो हम बिना चिकन को फ्राइ किये या ग्रेपी बनाएंगे नहीं और इसे हम जैसे कंचा रहता है उसमें बनाएंगे तो सबसे पहले यहा कोमरीटर तरमृक वनियों चिकन स्विपितन přाव यहां नहीं रहा है और यहां पोक्तिना का पता यहां राइस जब हम बनाएंगे तब घुट कोलर और थोड़ा गी यूच करूंगे और इस दि क्ली, यए रहा एस खरी बनाएंगे तो सबसे पहले यहां पे ली हूँ ब्लाक पेपर, गोल मिर्ची, लबंग, ओटेज पता, डल चिनी और सहाजीरा और यह राग ग्लुकन जो मैं बिर्यानी जब दम दूंगी तब उसमें डालोंगी और केवडा का वाट्टार यह बला चावल मैं यूज करूंगी अब देख सकते हो वैसमेत्टी चावल और यहां पे मैं लेमन का एक बड़ा सा लेमन ली हूँ और यहां पे हापकलाश दूद ली हूँ जो मैं पिर्यानी बनाते वक्त दम में दूंगी तो चलिए फिर सुरू करते हैं सबसे पहले सबस्के पहले हम चीकन पे सारा जितना भी मैं दिखा आव अटकाल जिसे दही अग्ला सूंग का पेष्ट और सारा मसाला और थोड़ा सा धनिया का पत्ता और थोड़ा सा पोधिना का पता इसे आठ करूंगी और फिर में जो जो भूना हुआ या फ्राई किया हुआ मैंने प्याच उसे आड़ कर लूँगी देखे थोड़ा सा नमक स्वात अंसर अपर हिसाब से स्वाच जितना देखकर टेस्ट करके अकड़िंग आड़ करना और इसे अच्छे से मिला लूँगे मिला ली और यह मैं ओयल मिला ली हूँ जो मैंने ओनियन फ्राइ किया था वही ओयल आप ज्यादा देना दोस्तों चली ऐसे दो घंटे तक मैरिनेट कर लेती हूँ और अभी जब तक मैं चावल बना लेती हूँ चावल बना लेती हूँ जैसे यहां पर नमक आड़ कर ली एक और सारा इंग्रीट जो भी मैं दिखाई थी थोड़ा सा ओयल आड़ कर लोंगी जब मैं चावल बनाऊंगी तो चली पर चावल बनाते हैं इसे हम अभी पिठा लेंगे और पानी जब श्ट्रीम आजाए इसमें थोड़ा सा ओबाल आजाए तब हम इसमें चावल करें देखिए मैं यहां पर चावल को अब आगया है अभी मैं चावल का दिखाती हूँ य जैसे 30-40% इतना पकाना है क्योंकि मुझे कंचे गोस पर ही मतलब चिकेन पर ही मुझे बिडियानी बनाना है तो उस पर चावल बन जाएगा इसलिए मुझे 30% ही इसका बनाना है दोस्तों याद रखिएगा अगर आप मेरे चैनल पर हैं दोस्तों प्लीज मेरे चैनल को सब सब्सक्राइब भी कर दीजेगा देखिए मैंने या पर राइस हो गया है यह 30% ही आप देख सकते हो अच्छी तरीक इस नहीं बना तो चलिए अभी हम रेडी करते हैं बिर्यानी का यहां पर मैं मेरेनेट चिकेन को ले आई हूं और इसमें सबसे पहले थोड़ा सा चावल क अगर थै करूंगी तो अधन्या पत्ता और नियापत्ता और तो डिप्स जो पोदीन का पत्ता और थोड़ा सा फ्राइ किया हुआ ओनियान और यह मैं तोड़ा सा हलका सा अगर करती हूं बिर्यानी मशाला और यहां पर मैंने लिंबु को निचोड के उसका रस निकाल लिय तुआ ही आड़ खेंगे लीक यह चाहगए वातर नावाटाब करेंगे लाइड से 1955 सिता सकाम। के नाअचे लगा साथ चैनल में आपको मेरे वीडियो मेरे लाइक चाह बदेता जयाया बहुत यह आज मेरे चैनल को आफ नहीं हilsए करते अदि की Larum और आप इसे घर पर ज़रू ट्राइए किजिए दोस्तों बहुत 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 होता है आपको तो पिता है हाइधराबादी दंबीरानी कितना फेमोस है इस तरीके का होता है देखिए इसमें एक्ष्ट्रा आड करूंगी जैसे दूत लाश्ट में जो लेयर दोंगे और फूट कलर को मैं ने घी भी आड करूंगी लाश्ट में और फूट कलर को मैं थोड़ा सा पानी में यह करके रखी हूं उससे आड कर लोंगी यह तीन इंग्रेट मुझे लाश्ट चेप में आड करना होता है और देखिए अपर मैंने आटा को अच्छे से चटक के यह कर कि यह मुझे ऐसे ही बनाना है कुछ हेविय सामन होस को पर लग लेना और इसे में 30 मिनित तक कम से कम बनाऊंगी कम से कम 20 मिनित तक आप इसे मीडियम फ्ले में बनाना और फिर 10 मिनित हाई में अभी मेरा दम भी रहनी रही हो गया है अब देख सकते हो चलिए फिर सॉर्व करत हूं तो कितना बहती दिन तरीके से बना हुआ है खिला खिला जावल भी हुआ है आपको मैं इसे दिखाती हूं देख सकते हैं और इसे मैं सॉर्व कर लेती हूं दोस्तों इसे घर पे जरूर ड्राइ कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताना आपको मेरा वीडियो कैसा ल झालना हुआ झालना हुआ है जाओ कितना रहती है खिला झालना इसे दिसलिए कर ले दोस्तों है जरूरिंगवा नδα है कर då दोस्तों है प्राम रवादे-ई